अब यूनिवर्स तो बन गया। इसके आगे तो ऑब्वियस था कि फ़िल्में बनती इन पर।
बिल्कुल।
कभी सोचा कुछ हुआ?
नहीं, सोचना क्या था, हम तो उसमें कूद पड़े थे।
अच्छा कब?
हम मुंबई जाके हमने इसके ऊपर तीन एपिसोड बनाए खुद से, Nagraj के ऊपर।
अच्छा। अच्छा।
हाँ जी। और
कौन था उसमें Nagraj? मतलब एपिसोड बनाना मतलब शूट किया प्रॉपर?
शूट किया, राजप्रेमी जी थे जो शिव का रोल किया था उस समय उन्होंने,
ठीक।
उनके साथ हमने शूट किया तीन एपिसोड। और वो समय ऐसा था कि उसके अंदर जो हमने कॉस्ट्यूम्स बनाए थे जो विलेंस के, उससे पहले कहीं नहीं आए थे, मतलब Bollywood में वो बने ही नहीं थे जो सीरियल्स आ रहे थे, उसके बाद वो इंट्रोड्यूस हुए।
हम्म।
तो बहुत ही खूबसूरत वो बना था। लेकिन क्योंकि उस समय ले दे के आपके पास दूरदर्शन था, उसमें लाइन लगी हुई थी, तो वो सब चीज़ों को तोड़ना थोड़ा मुश्किल हो गया। उसके बाद भीष्म इंटरनेशनल के बैनर में मुकेश जी ने भी बनाए थे दो हमारे।
शक्तिमान अच्छा अच्छा उन्होंने बनाए थे?
ना हाँ दो,
वाह। हाँ क्योंकि मेरा ख्याल है कि जब शक्तिमान हिट हुआ होगा तो उनके जहन में भी आया होगा कि और Superhero हाँ।
क्योंकि हम हम हमने हमने मुकेश जी के साथ comics उनकी छापी थी शक्तिमान की, तो उनके साथ हमारे बहुत अच्छे रिलेशन थे।
आपने ही छापी थी वो?
हाँ, नहीं, डायमंड comics ने भी छापी थी, उसके बाद हमने टेक ओवर कर लिया था।
पढ़ी थी मैंने।
तो उनके साथ बहुत अच्छे मधुर संबंध हो गए थे। तो उन्होंने कहा मैं बनाता हूँ पायलट, तो उन्होंने बनाया था पायलट।
फिर हुआ क्या?
फिर हुआ क्या, वहाँ उस समय सीईओ थे, उन्होंने उसको एग्री कर लिया था कि नेक्स्ट वीक में आप इसको शुरू करते हैं। दो दिन बाद वो सीईओ नहीं रहे और उसके बाद सारी चीज़ें बदल गई और क्या हुआ क्या नहीं, वो एक लंबी कहानी है।
चलिए वो तो पुरानी बात हो गई।
उसके बाद फिर हम उसके बाद हम स्टार सोनी इन पे भी गए।
हाँ।
एक टाइम ऐसा हुआ आया कि जब वहाँ पर लोग वो पहुँच गए जो आपने कहा था ना कि हायर स्टडीज़ और कैरियर मेकिंग के बाद जो लोग थे वो वहाँ पर जाने लग गए, वहाँ की उन कुर्सियों में बैठने लग गए जो अपने निर्णय ले सकते थे। तो वहाँ वो सब comics, Raj Comics पढ़ चुके थे, Nagraj, doga, dhruv, तो उन लोगों ने वहाँ से बातचीत शुरू हुई, माहौल बनना शुरू हुआ। और माहौल बनते बनते फैंटम फिल्म्स में थे मधु मंटेना और अनुराग कश्यप जी ने इसको हाथ में लिया अपने, और हमारा एग्रीमेंट हुआ था पाँच साल का। लेकिन उस समय वो शुरुआती दौर पे थे और ये था कि Bombay Velvet एक बड़े बजट की फिल्म वो बनाने जा रहे हैं और इसके बाद नेक्स्ट जो है वो Nagraj ना प्रोजेक्ट doga, सॉरी doga का था, doga का प्रोजेक्ट था।
अच्छा ये नेक्स्ट प्रोजेक्ट था। अच्छा।
और लेकिन Bombay Velvet के साथ क्या हुआ ये सब जानते ही हैं।
फिर बहुत कुछ डूब गया।
फिर बहुत कुछ डूब गया, <laughs> फिर फैंटम भी बंद हो गई।
ये भी डूब गया प्रोजेक्ट। हमें पता होता तो हम अपील कर देते Bombay Velvet hit कर दो भाई इसके बाद बढ़िया प्रोजेक्ट आने वाला है।